तैयार हो जाइए to unleash yourself. Jai Bhim app available on the Play Store and Apple App Store.
Uttar Pradesh की राजनीति में बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है। राष्ट्रपति चुनाव के संदर्भ में बहुजन समाज पार्टी ने एनडीए के उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देने का ऐलान कर दिया है। इसके साथ ही द्रौपदी मुर्मू की दावेदारी काफी मजबूत हो गई है। राष्ट्रपति चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को एनडीए दलों के अलावा बीजू जनता दल का समर्थन मिल गया है। इसके साथ ही द्रौपदी मुर्मू को जीत के लिए निर्धारित आंकड़े से अधिक वोट मिलते दिखाई दे रहे हैं। विपक्षी दलों की ममता बनर्जी ने यशवंत सिन्हा का नाम आगे बढ़ाया है। हालाँकि देश के तमाम विपक्षी दलों को एक मंच पर लाने में ममता बनर्जी अब कामयाब होती नहीं दिख रही है। भारतीय जनता पार्टी की ओर से समर्थित राष्ट्रपति उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू ने अपना नामांकन दाखिल कर दिया है। इसके बाद से उनको समर्थन का बड़ा ऐलान बहुजन समाज पार्टी के अध्यक्ष बहन Mayawati जी ने किया है। बहन Mayawati जी ने इस समर्थन का ऐलान करते हुए कहा कि आदिवासी समाज बहुजन समाज पार्टी के मूवमेंट का खास हिस्सा है। द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देने का फैसला इस कारण लिया गया है। उन्होंने साफ किया कि उनकी पार्टी ने यह फैसला भाजपा या एनडीए के पक्ष में नहीं लिया है। साथ ही उन्होंने विपक्षी पार्टियों के विरोध में द्रौपदी मुर्मू को समर्थन दिए संबंधी फैसला न लिए जाने की बात कही है। Mayawati ने इस फैसले से एक तीर से दो शिकार किए हैं। एक तो उन्होंने आदिवासी चेहरे को समर्थन देकर इस समाज के बीच अपनी पहुँच को बढ़ाने की कोशिश की है। साथ ही एक पार्टी की महिला अध्यक्ष के एक महिला को समर्थन देकर आधी आबादी को भी संदेश देने की कोशिश करती वो दिखाई दे रही है। बहन Mayawati जी की घोषणा से उनकी पार्टी के 10 सांसद और एक विधायक का वोट राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए उम्मीदवार को मिल जाएगा। ये एनडीए उम्मीदवार के जीत के अंतर को बड़ा करेगा। बहुजन समाज पार्टी के अध्यक्ष के इस फैसले के काफी तर्कपूर्ण तरीके से देखा जा रहा है। राजनीतिक विश्लेषकों की माने तो बहन Mayawati जी एक बड़े वर्ग के बीच खुद को दलित और आदिवासी समाज के हितैषी के रूप में अपनी छवि बनाए रखना चाहती है। बहुजन समाज पार्टी यूपी के साथ साथ उत्तराखंड, झारखंड और अन्य राज्यों में भी किस्मत आजमाती रही है। इन इलाकों में पार्टी अपनी अलग छवि के साथ वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में उतरने की रणनीति बना रही है। द्रौपदी मुर्मू को समर्थन का ऐलान करते हुए बहन Mayawati जी ने कहा कि उनकी पार्टी ने आदिवासी समाज को अपने मूवमेंट का खास हिस्सा मानते हुए द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति पद के लिए अपना समर्थन देने का निर्णय लिया है। हालाँकि यूपी चुनाव 2022 के बाद अखिलेश यादव ने बहुजन समाज पार्टी को बीजेपी की बी टीम करार दिया था। अब राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए उम्मीदवार को समर्थन देने के बाद समाजवादी पार्टी इस मामले को अधिक गंभीरता से उठा सकती है। वर्ष 2017 के राष्ट्रपति चुनाव के दौरान एनडीए की ओर से रामनाथ कोविंद को उम्मीदवार बनाया गया था, उस समय भी Mayawati ने उन्हें समर्थन दे दिया था। Mayawati ने तब कहा था कि वे भारतीय जनता पार्टी की नीतियों का समर्थन नहीं करती है, लेकिन दलित समाज के उम्मीदवार को समर्थन देंगे। समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के समर्थन की घोषणा के बाद भाजपा उम्मीदवार के आराम से जीतने की संभावना प्रबल हो गई थी। पिछले चुनाव के समय Mayawati के सामने प्रदेश के एक दलित चेहरे के समर्थन या विरोध की चुनौती थी। उस समय उन्होंने इसे समर्थन देकर अपने आधार को बचाने का प्रयास किया।
तैयार हो जाइए to unleash yourself. Jai Bhim app available on the Play Store and Apple App Store.